हालो प्रेंट्स, वेल्कम बेक टू मोहन्जर की क्लास, दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको स्वतलत्रता दिवस की हार्दिक हार्दिक शुक्त कामनाई देता हूँ, इससे पहले आप लोगोने स्वतलत्रता दिवस के उपर बहुत सारी olur स्पीशिश्य सुने होगी, उसमें आपने सुना होगा कि स्वतलत्रतद्रत दिवस क्या होता है, स्वतलत्रत क्यों मनाया जाता है, उसके लिए क्या किया था, philosophosheth, शहीद हुए थे, ये सारी बाते आपने उसमें सुनाऊगा लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक ऐसी चीज बताऊँगा जिसे सुनने के बाद आप लोगों को भी ऐसा बखेगा कि नहीं अगर ऐसा नहीं होता तो शायद हमारा देश देड़ सव सालों तक गुलाम नहीं होता और जो हमारे देशवक्त हमारे देशवक्त कुर्बान हुए थे उन्हें कुर्बानी देने की जरूत नहीं पड़ती है तो दोस्तों हम लोगों ने देखा हुआ बहुत सारे स्कीचेस में यही बताया दता है कि स्वतंतरता दिवस क्या है, स्वतंतरता संग्राम क्या है, कैसे कैसे स्वतंतरता संग्राम लड़ा गया, कितने शहीद उसके लिए कुरवान हुए, ये सारी बाते। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी यह भी सोचा कि ऐसा हुआ क्यों? स्वतंतरता दिवस हम मनाते हैं, स्वतंतरता संग्राम उपने जीता, लेकिन क्या आपने कभी यह सोचा कि ऐसा हुआ क्यों? स्वतन्तरता दिवस मनाने के शतंतरता दिवस मनाने के पीछे का उत्तेश यह है कि हम उन शहीदों याद करें साथ ही साथ उनमें जो अच्छे गुण थे, उन गुणों को हम आत्मसाथ करें जो गलतिया उस समय में हुई थी उन गलतियों से हम कुछ सीखे और उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करे और आज उसे हम आत्म साथ करें लेकिन ऐसा नहीं होता है कुछ गंतिया उस समय में ऐसी हुई थी जो आज भी है जिसकी वज़े से देड़ सव सालोर तक अंग्रेजों ने हमारे देश पर राज किया वो reason में आपको वो कारण में आपको यहां पर बताना चाओंगा दोस्तों वो कारण है कि हमारे देश में तब भी unity नहीं थी और आज भी unity नहीं थी लेकिन हम लोग स्वतंत्रता दिवस मनातने स्वतंत्रता दिवस में यह सारी चीज़े हमें बोलना चीज़े हम लोग सोचना चीज़े इस चीज़े के बारे में लेकिन नहीं सोचते राच क्यों किया और कैसे किया उसके पीछे का कारण गया है तो दोस्तों यही रिजन है कि हमारे अंदर हमारे घर्टियों में हमारे देश की जो जनता है उसमें अभी भी एकता नहीं है और उस समय में भी एकता नहीं आपको मैं बता दूँ आपको याद भी होगा कि दोस्तो जब East India Company 16.00 में जब East India Company आयी थी तब हो हमारे देश पर राज करने करें आयी थी वो केवल और केवल बिजनेस करने आयी थी लेकिन उन्हों यह नहीं यहाँ पर देखा उन्होंने यहां के लोगों को माइन्ड को स्टोडी किया उनके दिमाग को अभ्यास किया और उन्होंने जाना कि यहां के जो लोग है वो एक दुसरे के दुस्मन वने हुए यह राजा उसके उपर हावी होता है वो राजा उसके उपर हावी होता है दोनों एक दुसरे के प्रती दुस्मन ही बनाये बैते हैं एक दुसरे के प्रती साजिस रचते हैं वो उसके तरब जाएगा तो अंग्रेजों ने उखाया, आपको पता होगा कि हमारा देश तब गुलाम भोताई नहीं, अगर सिराजुद दौला सब्सक्तावन में जो प्लासी की लड़ाई हुई थी, उसमें सिराजुद दौला अगर परास्त नहीं होते, तो शायद अंग्रेज हमारे देश पर राज न जिसके दमपर, जिसके दमपर यहने सेनापती के दमपर कोई भी युद्द लड़ा जाता है, राजा तो होता ही है, लेकिन उसका जो मेन होता है, युद्द में जो मेन होता है, वो सेनापती होता है, तो सेनापती जो सिराजुद दौला था, सिराजुद दौला का जो सेना वो दस गुना जादा थी, उसके बावजूद भी अंग्रेजों ने सीराजुद दौला को परास्त किया, क्यूंकि उनके पास एकता थी, हमारी पास एकता नहीं, वही आज तब चलता आया है, उसके बाद में बहुत सारे आया है, बहुत सारे लोगों से अंग्रेजों ने बढ़ाई होई, तो दुसरे जो राजा थे, वहां उन्हें मदद करने आया होते, तो उनकी इतनी सी थे, उनकी जो आर्मी थी, वह इतनी सी जी है, देश भरके, अगर बेश भरके भी नहीं बोलूगा, मैंगर चार-पास राजा अगर एक साथ में मिलकर गर उन्हें उनसे लड़ते, तो शायद हमारा देश आजाद ही रहता, लेकिन नहीं, सिराजुद दवला लड़ रहा है, लड़ने दो, हारेगा, हारने दो, बागी के राजा अपने जगह पे शान, इसकी वज़े से सिराजुद दवला वहां पर हारे गए, अब उसके बाद में धीरे धीरे दिने करते हुए, अंग्रेजों ने पूरा भारत पर अपना वर्चस्व स्तापित किया, तो दोस्तों, यह है में रिजन हमारे इंडिया पर, हमारे भारत पर, अंग्रेजों ने किस तरह से अपना वर्चस्व स्तापित किया, और देड़ सव सालों तक, कैसे उन्होंने हमा जो देशफक्त कुर्बान हुए, उन्हें याद करना ही हमारा पुल्टेश्च नहीं है, तो हमें उसके याद तो करना ही है, उसके साथ साथ हमें कुछ सीख भी मिलने चीए, क्यों वहां पर इस तरह से प्रॉब्लम हो आता, क्यों हमें देशों सालों तक नहीं गुलामी चाह उन्हें के जो अच्छे गुंते उन्हें हमें आत्मा साथ करना चीए, और हमेरे देश को आवे बढ़ाना से, आज हमारे देश की हलत वही है, हमारे देश में धर्म निर्पा इक्सता है, अखंडता है, एकता है, ये सब कुछ होना से ही, लेकिन आज उसकी जग़ पर क्या ह प्रांतवाद, जातिवाद, धर्मबाद, इन सारी चीजों है जग़ देल आ, आज हर इनसान कहता है, कि वह हो है, वह अमका है, वह ठंका है, स्वरी, मैं कुरांथी ज मिल्टा नाना बाट एAKड़ नहीं, नहीं लेकिन जो बता रहें वह हैट है, आज हर इनसान दुसरे काम अगर यह हमारे देश में चलता रहेगा तो उस समय में अंग्रेजों ने हमारे देश पर राज किया अब दुसरा को यहां कर राज करें क्योंकि हमारे अंदर आज भी एकता नहीं है हमारे अंदर आज भी वो यूनिटी नहीं दोस्तो देश को संबालना है तो इस तरह की जो हैं इस देश को अंदर से हमें ही संबालना है बाकी के जो पुलीस वाले हैं इनुलिटरी वाले हो हमारी देश की शिवा बाहर से कर रहे हैं रख्सार horse करेंगे लेकिन जिस घर को अंदर से घिमक लग जाये उसे कोई संभाले, इस देश को अंदर से हमें ही संभालना है, बाहर वाले तो उदर से हमारी रक्षा कर रहे है, यह हमारा तो करता वे इतना है कि हम अपने देश के साथ रहे, तो दोस्तों यहां पर हमें सोचना से ही, क्यूं हम यहां पर फतन तुष्टा दिवस मनाते, उसक लेकिन तुम्हारे तुम ये सोचो, निगेटिव में सोचो, आप ये सोचो कि मेरे अक्यालेजी करने से भोचाय नहों, लेकिन मैं करूँगा, अगर ये हर कोई सोचेगा कि मैं करूँगा, जुसरा सोचेगा कि मैं करूँगा, किसरा सोचेगा कि मैं करूँगा, दीरे दीरे सब करेंगे और सब होगा तो दोस्तों मैं इतना ही कहूंगा कि 15 अगस्त स्वतनुत्रता जिवस आप मनाओ लेकिन साथ साथ जो अच्छी चीचे हैं उसे भी आप आत्म साथ करो इसके पीसे का रिजन क्या है उसे सोचों उसके बारे में विश्वार करो उसके बाद में कोई सब्सक्राइब करो तो दोस्तों अनुतमी मैं किस्याद को कौणा कि शोच्तरता जिवस कि हर्तिक हर्तिक स्वतका मुनाओ के साथ मैं आप से उदेलिकाओं तो यहां